Okay so hello everyone this is Sankalp Jauhari from NIT Kurukshetra और आज हम लोग देखने वाले हैं हमारे नो योर ब्रांच सीरीज का अगला वीडियो जिसमें हम लोग Civil engineering ब्रांच के बारे में सारी जानकारी देख रहे होंगे। तो अगर आपको अभी इस ब्रांच के बारे में कोई भी कंफ्यूजन है तो इस वीडियो को जस्ट एंड तक देखना है और आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। और वीडियो के बीच में मैंने कहीं बहुत बड़ी मिस्टेक करी है, वो मिस्टेक आप जल्दी से कमेंट में पॉइंट आउट करके बताइएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। उससे पहले यार सब्सक्राइब मार लो चैनल को। इससे पहले मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच को रिव्यू कर चुका हूँ, उसके बाद हम लोग Civil engineering पर आए जो कि मेरा ब्रांच भी है, और इसके बाद हम लोग सभी ब्रांचेस को रिव्यू कर रहे होंगे, तो सब्सक्राइब मार के रख लो ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो बेसिकली Civil engineering है क्या? बेसिकली आप समझो तो design, construction and maintenance of physically built environment, सीधी साफ सीधी भाषा में समझे तो जितना भी कंस्ट्रक्शन वर्क होता है, ठीक है, वो Civil इंजीनियर्स के द्वारा सुपरवाइज किया जाता है। तो यहाँ पर रोड बनाना, ब्रिज बनाना, कैनाल बनाना, डैम बनाना, सब कुछ इसमें Civil engineering के अंदर आ जाता है। तो एक बहुत ही वाइड डिसिप्लिन है। वाइड डिसिप्लिन का मतलब समझते हो कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स आपको इसमें पढ़ने पड़ते हैं। पढ़ने में काफी इंटरेस्टिंग है और सारी की सारी मतलब रियल इंजीनियरिंग का फील आएगा आपको, क्योंकि आपको सब चीज अपने अराउंड दिख रही होगी। आ, बात कर लेते हैं यार इसके स्कोप की, ठीक है, डायरेक्टली स्कोप पे जंप करते हैं। तो गवर्नमेंट सेक्टर में इसकी सबसे ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप Civil engineering कर रहे हो तो यही माना जाता है कि आप गवर्नमेंट की तरफ ही जा रहे होगे। सरकारी में बात करें तो पीएसयूज, सबसे ज़्यादा पीएसयूज आपके इसमें अवेलेबल है, इलेक्ट्रिकल में भी होते हैं, लेकिन इसमें और इलेक्ट्रिकल में उन्नीस बीस का आंकड़ा रहता है, जिसमें बीस में इसका रहता है। बाकी रेलवे एंड बैंकिंग ऑब्वियसली सभी के लिए ये खुला रहता है। और अंत में आईईएस, आईईएस यानी इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज, जिसमें सबसे ज़्यादा जो सीट्स होती हैं वो Civil engineering बैच की होती हैं। और एसएससी जेई का एग्जाम जो कि स्टेट कंडक्ट कराता है फॉर जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर, तो अच्छी खासी सैलरी होती है उन लोग की, और बाकी मोटा पैसा खाते हैं नीचे से भी तो <laughs> हाँ, तो ये Civil engineering अगर आप कर रहे हो तो सरकारी में आपके पास अच्छा खासा स्कोप होता है। बात करें प्राइवेट में, तो प्राइवेट में जनरली अगर आप टायर वन कॉलेज से हो तब तो आप ठीक है, placement के बारे में सोच सकते हो, but tier two tier three college में बच्चे तब placement को लेके नहीं सोचते हैं, क्योंकि कंपनीज भी इतना बढ़िया पैकेजेस ऑफर नहीं कर रही होती है। तो बात करें प्राइवेट में तो कोर में अगर आप जाना चाहते हो तो आप कॉन्ट्रैक्ट्स एंड सर्वेज में जा सकते हो, साइट इंजीनियर में जा सकते हो, प्रोजेक्ट मैनेजर में जा सकते हो। इसमें सबसे ज़्यादा जो कमाने वाला व्यक्ति होता है वो प्रोजेक्ट मैनेजर होता है। अगर आप उस पोस्ट पे जाते हो जो कि जनरली टायर वन के बच्चे जा रहे होते हैं, तो उनको एक अच्छा खासा पैसा ऑफर हो रहा होता है। कितना हो रहा होता है अभी आगे देखेंगे। आईटी सेक्टर में भी आप जा सकते हो, ऑब्वियसली टायर वन का बच्चा इस बारे में सोचे, लेकिन क्योंकि टायर वन में ही ऐसी कंपनीज मिलती है। बाकी ऑफ कैंपस में तो टायर टू टायर थ्री किसी का भी बच्चा जा सकता है, जस्ट स्किल बेस्ड इंडस्ट्री है वैसे भी आईटी सेक्टर। तो डेवलपर की तरफ जा सकते हो, फ्रंट एंड बैक एंड। बाकी नॉन टेक जॉब्स में बहुत सारी कंपनीज आती हैं, जैसे बिजनेस एनालिस्ट की तरह ले जाएगी, फाइनेंस में आपको ले जाएगी, फाइनेंस सेक्टर में डेटा एनालिस्ट की तरह ले जाएगी। ये तो मतलब लाइक इसमें ब्रांच ज़्यादा डिपेंड करता नहीं है, आपकी कम्युनिटी स्किल्स, आपकी और चीज़ें ज़्यादा डिपेंड करती हैं। बात करें भैया सैलरी कितनी ऑफर हो रही होगी भैया मेरे को ये बताओ। तो देखो अगर आप एक टायर वन कॉलेज में हो, टायर वन कॉलेज में भैया साढ़े चौबीस आई आई टीज नहीं, साढ़े चौबीस आई आई टीज नहीं आते हैं भैया। देखो जो न्यू आई आई टीज है दो हज़ार सोलह के बाद खुले हुए हैं उसको मैं टायर वन पॉइंट फाइव में समझूंगा, क्योंकि अभी वो इतना स्टैब्लिश नहीं है। तो I I Ts, N I Ts, top ten N I Ts आप कह सकते हो, बिट्स पिलानी हो गया, जादवपुर यूनिवर्सिटी हो गई, ये सब टायर वन कॉलेज में आते हैं। तो यहाँ की अगर आप कोर Civil की बात करोगे तो एवरेज पैकेज छह से आठ लाख में रेंज करता है। एनआईटी इलाहाबाद का दस लाख तक भी चला गया था। रीजन बीइंग कि भैया IT sector में बहुत ज़्यादा placement निकल गए थे। हाईएस्ट ग्यारह से पंद्रह रहता है, मैं कोर Civil की बात कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा भी ऑफर हो सकता है, लेकिन अभी तक ये डेटा मेरे को मालूम है। IT sector में, ठीक है, एवरेज देख सकते हो दस से बारह, हाईएस्ट का कोई भी अमाउंट नहीं है। नॉन टेक पे एवरेज आप देख सकते हो आठ से दस और हाईएस्ट का कोई भी अमाउंट नहीं है, ठीक है। सिमिलरली कोर Civil में बात करेंगे, टायर टू में बहुत कम पैकेज ऑफर होता है, तीन से चार। IT sector में एवरेज आप देख सकते हो छः से आठ, नॉन टेक में आप देख सकते हो सात से नौ एवरेज आपको ऑफर हो रहा होता है। टायर थ्री आपका जो लोकल कॉलेज हो गया, ठीक है, यहाँ पर कभी कभी कोर Civil की कंपनी आपको मिलेंगी ही नहीं। IT sector की बात करेंगे तो छः से आठ आपको ऑफर हो रहा होगा, नॉन टेक की बात करेंगे सात से नौ, बाकी हाईएस्ट की कोई लिमिट आपकी नहीं है। एक्स्ट्रास की बात करें, सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ इंजीनियर, सबसे वाइडेस्ट इंजीनियरिंग ब्रांच है, सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब्स हैं। अब भैया ये मेरे को मिल रही है और मेरे को कहीं पे कंप्यूटर साइंस मिल रही है, क्या करूँ? तो देखो यार, अगर तेरे को IT sector में जाने का है तो भाई सीधे सीधे कंप्यूटर साइंस ले ले। अगर ये ब्रांच आपको टायर वन में मिल रही है Civil engineering, तो इसको आप प्रेफर कर सकते हो टायर टू की कंप्यूटर साइंस के ऊपर। तो इससे रिलेटेड कोई भी डाउट होगा, I hope सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं। डिस्क्रिप्शन में या जल्दी से अगला ब्रांच का किसका मैं रिव्यू करूँ जल्दी से बता देना एंड खत्म कर लेते हैं। और जो गलती थी जल्दी से कमेंट में बताना क्या करी थी मैंने। Bye bye, good night and this is Sankalp Jauhari signing off.